हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आज हम कर रहे हैं हमारी वर्कशीट नंबर 73 हिंदी की जॉर्ज पंचम की नाक कृति का भाग दो से। देखिए इसमें क्या है, अभी तक हमने पढ़ा है कि जॉर्ज पंचम की नाक जो है वो कहीं गायब हो गई है और उसको लगाने के लिए एक मूर्तिकार को बुलाया गया है दिल्ली में, और मूर्तिकार पहाड़ पर चढ़ चढ़ के ढूंढ कर आ गया, लेकिन अभी तक उसे कहीं पे कुछ पत्थर नहीं मिला। फिर उसने सोचा कि क्या किया जाए, तो उसने जगह जगह मूर्ति सोचे कि हमारे देश में इतने सारे नेता हैं, उनकी मूर्तियों में से हम किसी एक की मूर्ति जो है नाक जॉर्ज पंचम की नाक पे लगा दिया जाए। अब देखिए वो उसकी मूर्ति नहीं लगी, तो अब उसने क्या किया, सुनकर सब हताश हो गए, झुंझलाने लगे कि मूर्तिकार ने ढांढस बताते हुए कहा कि सुनिए कि बिहार सेक्रेटरी के सामने बहुत सारे बयालीस में शहीद होने बच्चों की मूर्तियाँ स्थापित है, शायद बच्चों की नाक ही फिट हो जाए। तो ये सोच के वो वहाँ पर भी गए थे, लेकिन बच्चों की भी जो नाक थी वो भी इससे काफ़ी लंबी थी। राजधानी में सब जगह तैयारी थी जॉर्ज पंचम की लाट को मलमल कर, यानी कि उसकी जो जॉर्ज पंचम की मूर्ति है उसे अच्छे से रंग रंग रोगन किया गया उसको और सब कुछ अच्छे से तरीके से नहलाया धुलाया गया ताकि चमक आ जाए। फिर तो बड़े हुकामों तक बात पहुंची, यानी कि बड़े बड़े जो लोग थे उनके यहाँ तक बात पहुंची कि नाक तो लगी ही नहीं है। सब जगह खलबली मच गई कि जॉर्ज पंचम की नाक तो लगी नहीं पाई, ना रानी का स्वागत करना है, ये तो हमारी नाक कटाने वाली बात होगी, हम रानी का स्वागत करेंगे कैसे। लेकिन मूर्तिकार भी पैसे से लचा था, यानी कि उसने कहा कि वो हार मानने वाला नहीं है, वो कुछ ना कुछ जुगत लगा ही लेगा। एक हैरत अंगेज उसके मन में दिमाग में एक ख्याल आया, उसने फिर से वही शर्त दबाई कि भाई दरवाजे बंद कर लीजिए और अखबारों तक ये बात नहीं जानी चाहिए। फिर उसने अपनी नई योजना बताई कि नाक तो लगानी बहुत ज़रूरी है, इसलिए मेरी राय है कि जो चालीस करोड़ में से कोई एक जिंदा नाक काट कर लगा दी जाए। उस टाइम पे जनसंख्या जो थी राइटर के अकॉर्डिंग चालीस करोड़ थी, तो उसने बोला कि किसी एक बंदे का नाक काट के जिंदा लगा दी जाए। ये बात का सब लोग सन्न हो गए। सबने सभापति यानी कि जो मेन लीडर है उसको तरफ देखा, सबने परेशान होकर मूर्तिकार को कुछ अचकचा कर देखा और फिर मूर्तिकार बोला कि आप घबराते क्यों हैं, ये काम आप मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, नाक चुनने का काम मेरा है, आपको सिर्फ इजाज़त देनी है। खाना फूसी हुई और मूर्तिकार को इजाज़त दे दी कि हाँ भाई तुम जाओ। अखबारों में सिर्फ इतना ही छपा कि नाक का मसला हल हो गया और राजपथ इंडिया गेट के पास जॉर्ज पंचम वाली लाट की जो नाक है वो लग रही है। नाक लगने से पहले हथियार बंद वहाँ पे फौजी लगाए गए कि आखिर अब यहाँ पे कोई चोरी नहीं होनी चाहिए, कि जॉर्ज पंचम की नाक फिर से चोरी हो गई तो हम फिर क्या करेंगे। वहाँ के आसपास के तालाब को सुखाकर साफ किया गया और ताज़ा पानी डाला लगा डाला गया, क्योंकि जिंदा नाक लगानी है, अगर वो नाक सूख गई तो क्या होगा। इस बात की खबर जनता को नहीं थी, सब अंदर अंदर तैयारियां चल रही थी कि हाँ कि हम जिंदा नाक लगाएंगे। रानी का आने वाला दिन नज़दीक आ रहा था और मूर्तिकार खुद अपने बताए हल से परेशान था, यानी कि उसे अभी तक कोई भी नाक जिंदा नाक नहीं मिली थी। तो उसने कमेटी वालों से कुछ और टाइम मांग लिया कि मुझे टाइम और दे दो, तो उसे मिल गया। उसने फिर कहा गया कि लेकिन एक हिदायत दी गई कि एक उसे वार्निंग दी गई कि हाँ कि एक खास दिन हर हालत में, यानी कि जिस दिन महारानी जी आनी है उस दिन नाक लग ही जानी चाहिए, और वो दिन भी आ गया और जॉर्ज पंचम की नाक भी लग गई। सब अखबारों में खबर चाकी छापी गई कि जॉर्ज पंचम की नाक ज़िंदा लगाई गई है, यानी कि ऐसी नाक जो कतई पत्थर की नहीं लगती। उन्होंने दूर से ही कहा कि ऐसी नाक लग रही कि जो बिना पत्थर की लगती ही नहीं है, ऐसा लग रहा है जैसे ज़िंदा नाक लगाई गई है। लेकिन उस दिन अखबारों में एक और बात गौर करने वाली थी कि उस दिन देश में कहीं भी किसी उद्घाटन का खबर नहीं थी, कोई भी फीता नहीं काटा गया, कोई भी सार्वजनिक सभा नहीं हुई और ना ही कोई अभिनंदन हुआ और ना ही कोई मान पत्र भेंट करने की नौबत आई, ना ही किसी हवाई अड्डे पर या स्टेशन पर कोई समारोह हुआ और ना ही कोई किसी का ताज़ा चित्र छपा। सभी अखबार खाली थे, पता नहीं ऐसा क्यों हुआ था। नाक तो सिर्फ़ एक ही चाहिए थी और वो भी बूथ के लिए। हम्म तो लास्ट में उन्होंने एक टॉन्ट मारा है कि एक ही नाक चाहिए थी, वो भी बूथ के लिए। अब इसमें देखिए क्या क्या हो गया। तो चैप्टर में आप समझिए कि इसमें क्या कहना चाहता है कि एक नाक लगाने के लिए ज़िंदा नाक लगा दी गई और क्या हुआ, उस दिन रानी नहीं आई और सारे प्रोसेस जो भी उन्होंने करने थे वो सब धरे के धरे रह गए। बट एक क्या हुआ, एक ज़िंदा आदमी की नाक काट के लगा दी गई। क्वेश्चन करते हैं, पहला क्वेश्चन है, जॉर्ज पंचम की नाक को फिर से लगाने के लिए मूर्तिकार ने क्या क्या प्रयास किए? तो आपका आंसर है, जॉर्ज पंचम की नाक को फिर से लगाने के लिए मूर्तिकार ने बच्चों की मूर्ति के नाक ढूंढे, फिर ज़िंदा व्यक्ति की नाक लगाने की सोची। सेकंड क्वेश्चन कहता है, नाक लगाने से पहले क्या क्या तैयारियाँ की गई? तो नाक लगाने से पहले मूर्ति के आसपास के इलाकों को साफ़ करके सुखाया गया, फिर ताज़ा पानी डाला गया ताकि ज़िंदा नाक सूख ना जाए। थर्ड है, अखबारों में ज़िंदा नाक लगने की खबर को किस तरीके से प्रस्तुत किया गया? अब तो आप जानते ही अखबार हो या मीडिया हो, किस तरीके से हर खबर को प्रस्तुत करते तो अखबार में ज़िंदा नाक की खबर को सनसनी की तरह प्रस्तुत किया गया कि एक सनसनीखेज खबर है कि देखिए ये काम हमारा पूरा हो गया, अब आखिर कहाँ से किया गया। आगे है, जॉर्ज पंचम की नाक लगाना वाली जो खबर थी उस दिन पूरा अखबार चुप क्यों था? तो इसका आंसर, जो कि कहीं पर भी कुछ नहीं हुआ, ना महारानियाँ और ना ही कोई स्वागत हुआ, पर कोई उद्घाटन और कहीं पर कोई भी उद्घाटन नहीं हुआ। ठीक है। फिफ्थ आपका गतिविधि दी गई है कि एक पार्ट जो एक व्यंग रचना है जिसमें मौजूदा व्यवस्था को कथनों द्वारा करारी चोट की गई है। जैसे उसमें कुछ कुछ जगह पर टॉन्ट मारा गया है कि फाइलें सब कुछ हजम कर गई। इस पाठ में प्रयुक्त आपको जो भी कथन आपको मिल रहे हैं सभी आपको ढूंढ कर लिखने हैं। तो जो जो मुझे मिले मैंने वो लिख लिए गतिविधि में। फाइलें सब कुछ हजम कर गई, यही लिख दिया पहले। फिर उन बच्चों की नाकें भी इसे कहीं बड़ी चलाती थी। और फिर आपका ये अपनी नाक कटाने वाली बात हुई कि हमारा काम भी नहीं हुआ और नाक कटाने वाली बात हो गई। नाक तो सिर्फ़ एक चाहिए थे, वो भी बूट के लिए। ये भी क्या है आपका टॉन्ट है। तो ये आपके चार पाँच टॉन्ट है, इसको आप लिख लीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो, इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। आप भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.